कि अपैंग्स मैं से यह राके सिंगल त्रिश्वाइब आई वेलकम तो आवर चैनल टेक्स पूर्ड उर्स पूर्ड और आज हम लेके हैं अपनी नाइच प्लेडिक्स टेली सिरेज कल के बजार में क्या करें इसके लिए पहले बात करते हैं आज के मार्केट की आज हम बात करते हैं निफ्टी आज जो भी में लेवल आपको बता रहा हूं ये निफ्टी ये इस्पॉट लेवल नहीं है वेली जी इस्पॉट निफ्टी में आज निफ्टी ओपन हुगा 84 से क्याउन पर और उ तो इसके बाद देन आज हमारी finance minister निर्मा जी तरह मंजी ने कुछ एक stimulus package का announcement किया था मार्केट को तोड़ा अच्छा नहीं लगा और मार्केट तोड़ा slip हुआ 84.45 न का level टच दिया लेकिन फाइनली 46.45 मार्केट ने closing दी इसके लिए आपके बास 50 का चार्ट हम साथ में पीछ आप देख सकते हैं अगर हम कल के लिए बात करें निफ्टी की तो कल कर जो जैसे मैंने आपको कल भी बताया था कि आरली चार्ट पर निफ्टी ने gap down दिया था और उस gap को आज निफ्टी ने finally fill कर दिया है तो अगर हम कल की बात करें तो कल निफ्टी के लिए यह टार्गेट है मेरा 89,900 से 9,000 तक का टार्गेट निफ्टी का वेको लगता ऊपर में जो कि 9,000 पर प्रॉफिट बुकिंग होनी चाहिए क्योंकि कल फ्रैडे भी है तो कल प्रॉफिट बुकिंग भी आनी चाहिए और फिर उसके बाद निफ्टी को फाइनली नीचे की तरफ हमारे टार्गेट 87-85 तक के टार्गेट जा सकते हैं इसमें 50 पॉइंट प्लस या माइनस हो सकते हैं क्योंकि range काफी बड़ी होती है आज कल आप देख रहें निफ्टी की तो उसकी वेज़े से ये टार्गेट जो है थोड़े 50 पॉइंट में आप प्लस माइनस देख सकते हैं अब हम बात करते हैं बैंक निफ्टी की बात करें तो बैंक निफ्टी पर जो पर अठार है 1782 पर और उसके बाद इमीज़ेरी थोड़ा सा टाच लो टाच किया उसके बाद 20,400 टाच किया हाई बनाया और फिर 20,100 से 19,100 की रेंड में निफ्टी घुमता रहा बैंक अगर 5255 के साथ आपके बात बैंक निफ्टी का चार्ट भी खंज हो अगर की बात चल्क करें में निफ्टी के लेकर 2400 की बात खाते है तोफिके आब तो यह है हमारा बैंक निप्टी के लेबल और यह कल के बजार की सीरिज हमारी अब डेली वेस पर चलती रहेगी तो आप देखते रहें और अपना मुनाफ़ा कमाते रहें थैंक यू थैंक यू ब्रे मच